लेक्चर नंबर ट्वेंटी थ्री है ना आपका? वहाँ से सब सारा स्विच ऑफ़ कर, ऑन कर दो तो नीचे वाला। अच्छा ट्वेंटी फाइव हो गया हो गया, आ जाओ, हो गया, बैठ जाओ। चलो हेडिंग डालो तो। यूनिट ऑफ़ इक्विवेलेंट conductance देखना यहाँ। हम लोग पिछला दिन फॉर्मूला पढ़े हैं equivalent conductance is equal to K into thousand by N यही ना पढ़े हैं? तो लेमडा ई क्यू के का यूनिट होता है per ohm per centimetre specific conductance गुना, ऊपर कुछ नहीं है, यदि नॉर्मलिटी का यूनिट नीचे रख के गुना भाग कर दें या जो बचेगा उसको निकाल देंगे। नॉर्मलिटी क्या होता है? नॉर्मलिटी होता है ग्राम इक्विवेलेंट पर लीटर। सुनिए, लीटर का मतलब हो गया डेसीमीटर क्यूब। अब ये रहेगा सेंटीमीटर क्यूब में, ये रहेगा डेसीमीटर क्यूब में, तब तो फिर काम होगा नहीं। मतलब ये सेंटीमीटर में है, ये डेसीमीटर में रहेगा तो तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। तो डेसीमीटर को चेंज करना पड़ेगा किसमें? सेंटीमीटर क्यूब में। तो हमको यहाँ पर जो यूनिट लेना पड़ेगा वो किसमें लेना पड़ेगा? सेंटीमीटर क्यूब में। हाँ, नॉर्मलिटी के न्यूमेरिकल वैल्यू में अंतर आ जाएगा। अंतर आएगा तो जो अंतर आएगा, हम वैल्यू की बात नहीं कर रहे हैं, हम तो बात कर रहे हैं यूनिट के। तो यहाँ से लेमडा ई क्यू ये हो जाएगा per ohm per centimetre into centimetre cube ऊपर चला जाएगा और ग्राम इक्विवेलेंट यदि ऊपर जाएगा तो ऐसा हो जाएगा। देखो सेंटीमीटर क्यू तो डायरेक्ट ऊपर चला जाएगा गुना बन के, और ग्राम इक्विवेलेंट जो नीचे है इसको पूरा ऊपर लेके जाएँगे तो ग्राम पर ग्राम इक्विवेलेंट में नहीं चेंज कर जाएगा। यहाँ से बचेगा सेंटीमीटर स्क्वायर, तो lambda E Q is equal to per ohm centimetre square per gram equivalent. या यदि मीटर में लेके जाता है, ये पर मीटर और ये मीटर क्यू रहेगा, तो ये क्या हो जाएगा? Per ohm metre square, per metre नहीं, मीटर स्क्वायर पर ग्राम इक्विवेलेंट।
तो ये दोनों में से कोई भी यूनिट हो सकता है। उतारिए उतारिए, जल्दी उतारिए, देर बिल्कुल मत कीजिए, आज टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा। इस सब का ना डायरेक्ट यूनिट पूछ देता है। पिछले क्लास में हम लोग इक्विवेलेंट conductance पढ़े थे और मोलर conductance पढ़े थे। यूनिट बचा हुआ था, एक यूनिट आप देख चुके हैं, दूसरा यूनिट अब होगा। हो गया, लिख लिए। अगला हेडिंग डालिए, unit of molar conductance. Unit of molar conductance का फॉर्मूला बताइए तो पहले आप। Lambda M is equal to K into thousand by M. जब ये मोल, मोलरिटी रहेगा तब तो यहाँ पर मोल पर सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा, यहाँ मोल हो जाएगा तो यहाँ भी पर मोल हो जाएगा, और यहाँ पर मोल हो जाएगा तो इस सब जगह पर भी पर मोल पर मोल हो जाएगा। ये सब जो इक्यू है ये सब बदल जाएगा मोलर conductance. बताइए और कहीं परिवर्तन की जरूरत है इसमें? नहीं। उतारिए जल्दी से। उतारना क्या है, खुद से बनाने का प्रयास कीजिए। तो अब हम लोग इसका यूनिट भी पढ़ चुके हैं। अब हमारा अगला हेडिंग होगा relation between equivalent conductance and molar conductance. और यह भी बहुत भारी बात नहीं है।
हम सब लोग जानते हैं कि मोलर conductance बराबर होता है K into thousand by N M, equivalent conductance बराबर होता है K into thousand by N. और हम यह भी जानते हैं कि नॉर्मलिटी बराबर होता है एन factor इंटू मोलारिटी। याद है आपको? इसको आप इक्वेशन वन मान लो, इसको इक्वेशन टू मान लो, इसको इक्वेशन थ्री मान लो। And from two and three lambda E Q is equal to K into thousand, N के जगह पर एन एम लिख दें, इसको इक्वेशन फोर मान लो और इक्वेशन फर्स्ट को टू से डिवाइड कर दो, टू से नहीं सॉरी फोर से। वन है lambda M is equal to K into thousand by M बटा लेमडा ई क्यू बराबर K into thousand by N M. क्या जी फोर यही है ना, देख रहे हो फोर ये है और पहला ये है, के से के कट जाएगा, थाउजेंड से थाउजेंड कटेगा, एम से एम कटेगा, इधर बचा lambda M is equal to lambda E by lambda E Q is ऊपर क्या बचा वन और नीचे एन नहीं बचा, वन बाय एन बचा। अब गौर से देखिए, एन नीचे है, एन ऊपर जाएगा तो lambda M by lambda E Q बराबर हो जाएगा, सीधे एन हो जाएगा। और ऐसी स्थिति में lambda M is equal to N factor into lambda E Q. क्या समझ में आया? जहां पर ये एन क्या है, एन factor. और आपको तो पता होना चाहिए ना कि एन निकाला कैसे जाता है। जैसे यदि इलेक्ट्रोलाइट एन ए सी एल रहे तो एन ए प्लस और सी एल माइनस में टूटेगा, तो वैसी स्थिति में एन factor का मान कितना होगा, one. C U S O four रहे तो सी यू एस ए फोर रहे तब two, A G N O three रहे तब थ्री। बोलिए यहाँ तक कोई परेशानी नहीं है ना? उतारिए इसको जल्दी से। इस प्रकार यदि हमको मोलर conductance दे दे तो हम इक्विवेलेंट conductance डायरेक्ट निकाल सकते हैं, हमको दूसरे चीज़ों पर नहीं जाना पड़ेगा, डायरेक्ट एन factor से जोड़कर हम उसको निकाल सकते हैं।
आज मॉर्निंग वाले बैच में छः से सात में सबको पिटाई लगा। पता है किसको किसको पिटाई लगा? जो जो मास्क नहीं लगा के आया था। और आज तुम्हारे बैच में भी पिटाई लगेगी, अभी नहीं, जाते वक्त, और कल से पिटाई लगेगी आते वक्त। अभी, अभी आप रिलैक्स रहिए। आपको रो-, आपको रोज़ का रोज़ हम कहेंगे नहीं ना कि आपको मास्क लगाना चाहिए। अच्छा, एक, एक बात बताओ, आपके नाक से दूध गिरता है? नहीं ना गिरता है, इसका मतलब आप बच्चे नहीं हैं, वो सब बच्चे में होता है। और अभी तक नहीं सीखे हैं नॉर्मली, तब लाठी पर सीखिएगा। जब पतित ही हो चुके हैं, हम मास्क लगा के काम नहीं कर सकते, ये हमारी मजबूरी है, आपकी कोई मजबूरी नहीं है। आपको कान में ठेप्पी लगाने के लिए नहीं ना कहा जा रहा है। लिखेंगे नीचे एरो देके स्टार लग, स्टार, स्टार लगा के लिखिए, conductance of electrolytic solution, conductance of electrolytic solution depends on the following factor. Conductance of electrolytic solution depends on the following factor. Depends on the following factor. लिखेंगे एक नंबर में total number of ions present in the solution, total number of ions present in the solution, total number of ions present in the solution, और दूसरा velocity of ion, वेलोसिटी ऑफ आयन। अब थोड़ा हमारी बात सुनिए। जब तुम किस कोई भी electrolytic solution बनाते हो, जैसे हम एक बर्तन लिए, थोड़ा सा वाटर ले लिए और इसमें हम डाल दिए Na plus और Cl minus, मतलब NaCl डाले होंगे, ये टूट गया होगा Na plus में और Cl minus में। अब यदि हम इसमें कैथोड और एनोड रॉड डालकर इसमें इलेक्ट्रिसिटी को दें तो हमको करंट मारेगा, मतलब इसका कुछ ना कुछ conductance है। कब झटका जोड़ का लगेगा और कब झटका कम लगेगा, यानी कब इस सॉल्यूशन का conductance ज़्यादा होगा और कब इस सॉल्यूशन का conductance कम होगा, इसी बात को अब हम समझने वाले हैं। और इस बात को समझने के लिए यह समझना बेहद ज़रूरी था कि ये जो electrolytic solution का conductance होता है, यह conductance किन किन बातों पर निर्भर करता है। यदि हम ये पढ़ें, यदि हम ये पढ़ना चाहें कि कौन-कौन ऐसा factor है जो conductance को प्रभावित करता है, तो हमको ये पहले जान लेना पड़ेगा कि कौन-कौन ऐसा factor है जिस पर, जिस पर conductance निर्भर करता है। क्योंकि चोट डायरेक्ट हम करेंगे टू the point, तो निर्भर जिस चीज़ पर करेगा उसको प्रभावित करेंगे तभी प्रभावित होगा, बाकी चीज़ों का कोई प्रभाव यहाँ पर पड़ने वाला नहीं है। अब मान लीजिए कि यहाँ पर जो है सो एन ए, Na plus और Cl minus है, conductance इसका जो भी, अब इसको हम फूक देंगे, फूकने पर ही ये डिपेंड करता है, काहे उस पर हम काम करेंगे। हम इसका प्रेशर बढ़ा दिए, उस पर भी इसका प्रभाव नहीं पड़ता है। तो जिन जिन चीज़ों पर प्रभाव पड़ता है उन उन चीज़ों पर हम लोग काम करेंगे। तो इसीलिए हम पहले लिख चुके हैं कि conductance of electrolytic solution depends on the following factor. इस electrolytic solution का conductance किन किन चीज़ों पर निर्भर करता है? दो चीज़ों पर निर्भर करता है। पहला, इस सॉल्यूशन में Na plus और Cl minus ion की संख्या कितनी है, और दूसरा Na plus और Cl minus ionic phase में है, यह सॉल्यूशन में घुला हुआ है, नीचे बैठा हुआ है नहीं, तो जरूर इसका मूवमेंट हो रहा होगा अंदर और उस केटायन और एनायन की कुछ न कुछ वेलोसिटी होगी वहां पर। तो ये जो conductance है ना, यह इस केटायन और एनायन के वेलोसिटी पर भी डिपेंड करता है। अब देखिए क्या है, कैसे डिपेंड करता है। तुम Na plus और Cl minus की संख्या जितना ज़्यादा लोगे, इलेक्ट्रॉन के ट्रांसपोर्टिंग का काम उतना ही ज़्यादा होगा। और इलेक्ट्रॉन के ट्रांसपोर्टिंग का मतलब होता है, इलेक्ट्रॉन के ट्रांसपोर्टिंग का मतलब एक रॉड से दूसरे रॉड तक इलेक्ट्रॉन का फ्लो। तो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्टिंग जितना ज़्यादा होगा, उसका conductance उतना ही ज़्यादा होगा। इलेक्ट्रॉन का फ्लो ज़्यादा होगा तो इलेक्ट्रिक करंट ज़्यादा तेज़ी से निकलेगा, तो उसका जो conductance होगा उतना ही ज़्यादा होगा। और यदि आयन कम रहेगा तो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्टिंग धीरे धीरे होगा, तो धीरे धीरे होगा तो वहाँ पर conductance कम होगा। इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी सॉल्यूशन का conductance ज़्यादा तब होगा जब आयन की संख्या ज़्यादा होगी, और conductance कम होगा जब आयन की संख्या कम होगी। Na plus और Cl minus की वेलोसिटी जितनी ज़्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन का फ्लो उतना ही तेज़ी से होगा। और इसका सीधा मतलब है कि आयन की वेलोसिटी जितनी ज़्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन का फ्लो उतना ही ज़्यादा होगा और उसका conductance उतना ही ज़्यादा होगा। तब तो इसका सीधा मतलब ये हुआ ना कि किसी भी electrolytic solution के conductance को यदि आप बढ़ाना चाहते हैं तो आप कोशिश कीजिए कि उसमें आयन की संख्या बढ़े, और दूसरा कोशिश कीजिए कि उस आयन की वेलोसिटी बढ़े। और यदि आप इस दोनों को बढ़ा सकते हैं बाय एनी मेथड, तो उस electrolytic solution का conductance हर हाल में बढ़ेगा। क्या कोई दिक्कत है इसमें? तो हम लोग कह सकते हैं as the total number of ions present in the solution increases and velocity of ion also increases and velocity of ion increases, then conductance of electrolytic solution increases. या फिर conductance of electrolytic solution increases with increase in total number of ions present in the molecule and velocity of ion. मतलब दोनों के बढ़ने से ही conductance बढ़ेगा। नीचे एरो दीजिए और लिखिए, लिखिए as the total number of ion, as the total number of ions and velocity of ion, as the total number of ion and velocity of ion in the electrolytic solution, in the electrolytic solution increases, comma, conductance increases, conductance increases. कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक? अब हम ये समझ चुके हैं कि conductance कैसे बढ़ेगा कैसे घटेगा। अब हम देखेंगे कि वह कौन-कौन सा factor है जो electrolytic solution के conductance को प्रभावित करता है। हेडिंग डालिए स्टार लगा के, factor affecting conductance of electrolytic solution.
factor, ऐसे factor affecting conductance of, लिख लीजिए खुद से, factor affecting conductance of electrolytic solution. तीन लेक्चर आज के बाद तीन लेक्चर और लगेगा क्लास को ख़त्म करने के लिए। कंडक्टेंस जब समाप्त हो जाएगा तो कुछ सेल के बारे में आपको जानना है, वो सब सेल और सेल से क्वेश्चन आता है, आपका सिलेबस है, ऐसा नहीं कि कुछ एक्स्ट्रा हम बता रहे हैं, तो फिर वो शुरू हो जाएगा। कल, कल कंडक्टेंस समाप्त हो जाएगा, कल के बाद फिर दो दिन लगेगा कुछ एक्स्ट्रा सेल के बारे में, जैसे primary cell, secondary cell, lead storage battery, ये इन्वर्टर वाला जो बैटरी होता है, ये सब घड़ी में जो बैटरी लगता है वो सब, ये सब चीज़ के बारे में आपको पढ़ना है, किस टाइप का रिएक्शन होता है ये जानना है, ठीक है। तो थोड़ा और पेशेंस रखना पड़ेगा इस चैप्टर को ख़त्म करने के लिए। लिखेंगे पहला, इफेक्ट ऑफ कंसंट्रेशन और effect of dilution. Effect of concentration और इफेक्ट ऑफ डाइल्यूशन हो गया, लिख लिए। अब देखो इधर, इसमें जो बात है उसको हम बोलते हैं, तुम कोशिश करो उसको समझने का। हम थोड़ा सा जल वाटर लिए हैं और इसमें मिला दिए हैं NaCl, ये टूट गया होगा Na plus में और Cl minus में, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो हम जब NaCl मिलाए होंगे तो इसमें आयन की कुछ मात्रा होगी ना, कुछ संख्या होगी ना, एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़, कुछ तो होवे करेगा, और उसको आप कैलकुलेट कर सकते हैं मोल के मेथड से। तो यहाँ कैलकुलेशन नहीं करना है, यहाँ पर तो हम दूसरा कंसेप्ट देख रहे हैं। अब आप क्या कीजिए, डाइल्यूशन का मतलब समझते हो? डाइल्यूशन का मतलब होता है सॉल्यूशन को पतला करना। पतला कैसे करेंगे? इसमें सॉल्वेंट डाल देंगे। जैसे वाटर में तुम NaCl डाले हो ना, तो इसमें थोड़ा सा और वाटर डाल दो। तुम जैसे जैसे वाटर डालते जाओगे ये क्या होता जाएगा, डाइल्यूट। और इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं डाइल्यूशन, ठीक है। तो डाइल्यूट होता जाएगा। तो आप एक बात बताइए कि NaCl जितना डाले, NaCl एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, जितना डाले सारा का सारा टूट गया, वो तो पहले ही टूट गया होगा। जब आप इसमें वाटर मिला रहे हैं तो आपको क्या लगता है कि वाटर मिलाने के बाद क्या Na plus और Cl minus की संख्या बढ़ जाएगी? ये तो जितना पहले था उतना ही अब भी रहेगा। यानी यदि हम पतला करते हैं, अच्छा एक बात और, आप यदि पतला कर रहे हैं इसका मतलब आप कंसंट्रेशन को घटा रहे हैं, तो आप यदि इसको पतला करते हैं, डाइल्यूट करते हैं, तो ऐसी स्थिति में स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में Na plus और Cl minus ion का जो नंबर है वह बढ़ने घटने वाला नहीं है, क्योंकि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट कम सॉल्वेंट पर भी 100% लगभग डिसोसिएट कर जाता है। तो Na plus Cl minus की संख्या पर कोई फर्क नहीं पड़ा, और हम जानते हैं कि conductance संख्या पर निर्भर करता है। इसका मतलब ये हुआ कि इसके संख्या के बढ़ने घटने से यहाँ पर किसी तरह का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब आइए इसके दूसरे फैक्ट, दूसरा चीज इस पर यह निर्भर करता है, आयन के वेलोसिटी को थोड़ा चेक कर लें। यदि आप इसमें पानी मिलाओगे तो ये बर्तन थोड़ा मान लीजिए बड़ा है, तो जैसे जैसे पानी का लेयर चढ़ता जाएगा वैसे वैसे Na plus और Cl minus के जो घूमने का जगह है वो ज़्यादा होता जाएगा, और Na plus और Cl minus के बीच की दूरी बढ़ती चली जाएगी। आप NaCl नहीं ना मिला रहे हैं, आप क्या मिला रहे हैं? पानी मिला रहे हैं। तो NaCl यदि ज़्यादा पानी मिला रहे हैं तो अब तो Na plus और Cl minus को घूमने का ज़्यादा जगह हो गया ना, इतना लोग यहाँ बैठे हुए हैं। यदि पूरा व्यवस्था सही रहे और इसी को इससे चार गुना बड़ा हॉल में बैठा दिया जाए जहाँ पर 2000 बच्चे बैठने की जगह हो, तो वैसी स्थिति में इतना सट सट के बैठने की क्या ज़रूरत है? आप सब अलग अलग होके बैठेंगे। क्या अलग अलग होके बैठेंगे तो क्या हो गया, आपकी संख्या बढ़ गई? आपकी संख्या नहीं बढ़ी है, बढ़ी क्या है? आप सबके बीच की दूरी। तो यहाँ पर केटायन और एनायन के बीच का दूरी बढ़ जाएगा, और चूँकि इसका मूवमेंट लगातार होता रहता है सॉल्यूशन के अंदर, यदि प्लस और माइनस एक दूसरे से दूर होने लगे तो इस प्लस और माइनस के बीच लगने वाला अट्रैक्शन कम हो जाएगा, और यदि अट्रैक्शन कम हो जाएगा तो ये हल्का महसूस करेगा अपने आप को, क्योंकि जितना ज़्यादा इसमें जोड़ेंगे वो उतना ज़्यादा भारी होता चला जाएगा ना। तो जितना हल्का होता चला जाएगा इसका वेलोसिटी उतना ही बढ़ता चला जाएगा। हल्का होगा तो वेलोसिटी कमेगा जी, हल्का होगा तो वेलोसिटी और बढ़ जाएगा। तो ऐसी स्थिति में इसका इंटर आयनिक डिस्टेंस के बढ़ने से आयन का वेलोसिटी बढ़ जाता है, और आयन के वेलोसिटी के बढ़ने से इस सॉल्यूशन का जो conductance है वह स्लाइटली इंक्रीज करता है, मतलब धीरे धीरे बढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ता है लेकिन बढ़ता है, बहुत धीरे धीरे स्लाइटली इंक्रीज करता है। क्या बात समझ में आया कि डाइल्यूशन का क्या इफेक्ट पड़ेगा? अब आइए <clears throat> दूसरे बात पर। अब हम NaCl ना डालकर इसमें डालते हैं C H three C O O H, जो कि एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है, टूटेगा जरूर यह भी C H three C O minus में और एच प्लस में, यानी केटायन और एनायन में। लेकिन यहाँ एक समस्या है, यह वीक इलेक्ट्रोलाइट है, यदि इसका तुम 100 मॉलिक्यूल डालोगे तो हो सकता है एगो दो गो टूटे या वो नहीं टूटे। ये बात आपको स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट और वीक इलेक्ट्रोलाइट में बताया गया था ना एकदम शुरू ये सॉल्यूशन चैप्टर में, ऑनलाइन क्लास जो हुआ था यूट्यूब पर उसमें बताया गया है, और ये एलेवेंथ में भी बताया गया है। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट हमेशा 100% डिसोसिएट करता है और वीक इलेक्ट्रोलाइट पार्शियली डिसोसिएट करता है। आप याद कीजिए, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए अल्फा का मान एक होता है और वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए अल्फा का मान एक से बहुत ज़्यादा कम होता है। नहीं जानते हैं तो जानिए, वीक इलेक्ट्रोलाइट है ये पूरा का पूरा टूटता नहीं है पानी में, सौ गो डालोगे तो सौ गो में दो गो टूटेगा। अब जैसे जैसे तुम इसमें पानी मिलाते जाओगे वैसे वैसे इसका डिसोसिएशन बढ़ता चला जाता है। मतलब जो चीज़ पहले दो आयन में टूटा था वही हो सकता है अब थोड़ा पानी मिलाने के बाद चार आयन टूट जाए, चार मॉलिक्यूल टूट जाए, फिर थोड़ा पानी मिला दिए थोड़ा और टूटा, फिर पानी मिला दिए और टूटा, फिर पानी मिला दिए और टूटा। तुम जितना ज़्यादा इसको डाइल्यूट करते जाओगे यह उतना ही ज़्यादा टूटता जाएगा। आप याद कीजिए एलेवेंथ का ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ, जहाँ पर आप पीएच वगैरह पढ़े थे, वहीं पर आपको बताया गया था कि वीक, वीक electrolytic solution का डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन बढ़ता है यदि आप उसको डाइल्यूट करते हैं तब। वहीं पर लॉ में ये सब बात बताया गया था। तो ये उतना समय तो है नहीं, अब समय तो वास्तव में उतना भी नहीं है कि वास्तविक चीज़ों को बताया जाए, एक्स्ट्रा चीज़ों को कहाँ से बताया जाएगा। तो हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि वीक इलेक्ट्रोलाइट के केस में आयन का डिसोसिएशन बढ़ने लगता है। जो पहले एक टूटा था मॉलिक्यूल वह अब दो टूटेगा, फिर तीन, फिर चार, जैसे जैसे पानी डालते जाएंगे वैसे वैसे ये ज़्यादा से ज़्यादा टूटता जाएगा। जब आप इसको इनफाइनाइट तक डाइल्यूट कर देंगे, इनफाइनाइट डाइल्यूशन का मतलब होता है जीरो कंसंट्रेशन, जहां पर कंसंट्रेशन जीरो हो जाए। प्रैक्टिकली ये करना संभव नहीं है। आप इसमें कितना पानी मिला दीजिएगा क्या इसका कंसंट्रेशन जीरो होगा? इसका कंसंट्रेशन जीरो तब होगा जिसमें जब इसमें C S three C O O H रहे ही नहीं। कंसंट्रेशन बराबर होता है मोल पर लीटर। सॉल्यूट का मोल तो कुछ ना कुछ तो रहेगा ही रहेगा, पानी कितना मिला दीजिए उसका तो कुछ ना कुछ मोल रहेगा ही। तो हम लोग इनफाइनाइट डाइल्यूशन या जीरो कंसंट्रेशन जब हम बोलते हैं तो ये सिर्फ सोचने वाली बात है, प्रैक्टिकली यह चीज़ संभव नहीं है। <clears throat> तो इसको जब आप, इसमें जब आप पानी मिलाओगे तो जैसे जैसे पानी मिलाते जाओगे ना तो इसमें आयन की संख्या बढ़ने लगती है। पहले मान लो सौ गो में मात्र दो गो मॉलिक्यूल टूटा, तो दुए गो न एनायन होगा और दो ही ना केटायन होगा। थोड़ा पानी मिला देने के बाद मान लीजिए चार मॉलिक्यूल टूटा, तो अब चार एनायन चार केटायन, थोड़ा और पानी मिला दिए दस मॉलिक्यूल टूटा, दस एनायन दस केटायन। इस प्रकार इसको जब आप डाइल्यूट करेंगे तो यहाँ पर नंबर ऑफ आयंस पर फर्क पड़ जाता है, लेकिन स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में ऐसा नहीं होता है।
<clears throat> तो इसका मतलब है कि आयन का संख्या बढ़ेगा तो इसका conductance बढ़ेगा। दूसरी बात, आप यदि पानी मिलाते जा रहे हैं तो इंटर आयनिक डिस्टेंस भी तो बढ़ता जा रहा है, तो यहाँ वेलोसिटी भी बढ़ जाता है। इसका ये मतलब हुआ कि वीक इलेक्ट्रोलाइट के केस में दोनों चीज़ बढ़ता है, नंबर ऑफ आयन भी और वेलोसिटी ऑफ आयन भी। इसीलिए इस सॉल्यूशन को जब तुम डाइल्यूट करके इसका conductance चेक करोगे ना, तो इसका conductance रैपिडली बढ़ता है, बहुत तेजी से इसका conductance बढ़ता है जब आप इसको डाइल्यूट करेंगे तब। सेम अमाउंट में वाटर लीजिए, सेम अमाउंट में NaCl लीजिए, दोनों का conductance माप लीजिए, फिर सेम अमाउंट में दोनों में पानी डालिए, इसका conductance मापिए, इसका conductance मापिए। NaCl का conductance बहुत स्लाइटली इंक्रीज करेगा और इस सॉल्यूशन का conductance बहुत रैपिडली इंक्रीज करता है, दुगुना तिगुना चौगुना से बढ़ने लगता है। तो यहाँ से ये समझ में आया कि इस डाइल्यूशन का इफेक्ट अलग-अलग तरह के इलेक्ट्रोलाइट पर अलग-अलग तरीके से पड़ता है। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट पर कम पड़ता है और वीक इलेक्ट्रोलाइट पर बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो यह भी समझ में आया कि इफेक्ट ऑफ कंसंट्रेशन को हम एक केस में नहीं पढ़ सकते, हमको इसको कितना केस में पढ़ने, पढ़ना पड़ेगा, दो केस में, in case of weak, in case of strong electrolytes and in case of weak electrolytes. Figure बनाइए जल्दी से। नहीं, पहले आप लिखिए केस वन, लिखिए for strong electrolyte. Strong electrolyte ऐसा इलेक्ट्रोलाइट होता है जिसका डिसोसिएशन 100% होता है। डिसोसिएशन कहें या इलेक्ट्रोलाइट के लिए हम लोग टर्म यूज करते हैं आयोनाइजेशन। अरे NaCl कैसे टूटेगा? Na plus और Cl minus में तो टूट के आयन ही ना बना रहा है, इसीलिए हम लोग इसको कहते हैं आयोनाइजेशन। इसका आयोनाइजेशन जो होता है वो 100% होता है, मतलब जितना मॉलिक्यूल तुम डालोगे उतना वो टूट जाएगा। एलेवेंथ में इसी का पढ़े थे, इसका अल्फा वन होता है। ये सब बात लिखिए, फोटो बनाइए और फोटो बनाने के बाद नीचे स्टेटमेंट लिखिए, जल्दी कीजिए।
लिखिए when, when नीचे एरो दीजिए और लिखना शुरू कीजिए। When solution of a strong electrolyte, when solution of a strong electrolyte is diluted, when solution of a strong electrolyte is diluted, then, then interionic distance, then interionic distance. What is meaning of interionic distance? Distance between two ions. Then interionic distance increases, then interionic distance increases and force of attraction between, and force of attraction between cation and anion decreases, and force of attraction between cation and anion decreases. Hence, hence velocity of ion increases. Hence velocity of ion increases. Therefore, therefore in this case, therefore in this case conductance of a strong electrolytic solution, therefore in this case conductance of a strong electrolytic solution increases slowly, increases slowly. अब थोड़ा कुछ प्रैक्टिकल बात पर ध्यान दीजिए। ये एक बर्तन है जिसमें NaCl लिया गया है, जो टूट गया है Na plus और Cl minus में। मान लीजिए कि शुरू में इसका जो कंसंट्रेशन है, जिसको आप मोलारिटी भी कहते हैं, वह 0.7 एम है। समझ गए आप यहाँ तक? थोड़ा सेटअप को समझिएगा। अब हम इसका एक ग्राफ खींचते हैं। हम नीचे लेते हैं कंसंट्रेशन और यहाँ पर लेते हैं conductance.
सुनिएगा ध्यान से, इस पॉइंट पर कंसंट्रेशन जीरो तो conductance भी जीरो, आयन रहेगा ही नहीं तो वहाँ पर कोई conductance होने, मतलब वहाँ पर इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो संभव नहीं है, conductance जीरो हो जाएगा। मान लीजिए यहाँ पर 0.1 एम, ये है 0.2 एम, इसी तरह से 0.3 एम, 0.4 एम, 0.5 एम, 0.6 एम और ये रहा 0.7 एम। अभी हमारा <clears throat> अभी हमारा कंसंट्रेशन 0.7 एम ही है ना। हम क्या करेंगे, इसमें कैथोड और एनोड रॉड डाल के चेक कर लेंगे कि अभी इस सॉल्यूशन का conductance कितना है। मान लीजिए 0.7 एम पर conductance इतना है, इतना इतना का मतलब यही हुआ ना, इसका भी तो कुछ ना कुछ वैल्यू होगा। अब देखो, अब इसमें इसमें अब तुम क्या करो, थोड़ा सा वाटर डाल दो। वाटर डालने का मतलब तुम इसको क्या कर रहे हो, डाइल्यूट। तो कंसंट्रेशन बढ़ा होगा कि घटा होगा? घटा होगा। पानी आप मिला रहे हैं। ये जो कंसंट्रेशन होता है ये होता है एन बाई we. एन होता है number of moles of solute, V होता है वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। वॉल्यूम बढ़ रहा है, कंसंट्रेशन घट रहा होगा, क्योंकि नंबर ऑफ मोल तो कांस्टेंट है, जितना पहले डाल दिए उतना तो आप डाले हुए हैं। अब क्या किए, हम थोड़ा पानी डाले तो इसका कंसंट्रेशन गया घट, कंसंट्रेशन घट गया तो कंसंट्रेशन घटने से भी तुरंत न पता है conductance बढ़ता है, क्योंकि इंटरआयनिक डिस्टेंस बढ़ जाता है, वेलोसिटी बढ़ जाती है। तो अब मान लीजिए कंसंट्रेशन घट के हो गया 0.6, तो यहाँ पर जब आप conductance चेक करेंगे ना तो ये, ये पॉइंट आपको इस पॉइंट से थोड़ा सा ऊपर आएगा। फिर पानी मिलाइए, कंसंट्रेशन 0.5 कीजिए घटा के, ये थोड़ा और ऊपर आएगा, थोड़ा और ऊपर आएगा, थोड़ा और ऊपर आएगा। इस प्रकार आप चेक करोगे ना तो ये लगातार आपको conductance बढ़ता हुआ नजर आएगा जैसे जैसे आप पानी मिलाते जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में जब इस सबको आप एक लाइन में खींचोगे ना तो ये लाइन आपको ऐसा मिलेगा जिसका स्लोप बेहद कम होता है। स्लोप बेहद कम होता है इसलिए क्योंकि conductance बहुत ही स्लाइटली इंक्रीज करता है। देख रहे हैं जैसे जैसे कंसंट्रेशन घट रहा है वैसे वैसे conductance बढ़ रहा है, लेकिन ज़्यादा नहीं, स्लाइटली बढ़ रहा है। तो इस पॉइंट पर हमको ये मिला, इस पॉइंट पर ये मिला, इस पॉइंट पर हमको ये मिला, इस पॉइंट पर ये मिला। अब आप एक बात बताइए कि आप डाइल्यूट ना कर रहे हैं, जरा बताइए तो इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर कंसंट्रेशन कितना है 0.1, और इस पॉइंट पर कंसंट्रेशन कितना है 0।
कंसंट्रेशन जीरो कब होगा? कंसंट्रेशन जीरो तब होगा जब वॉल्यूम इनफाइनाइट हो जाएगा। बोलिए हाँ या ना? If volume is infinite then concentration is zero. क्या आपका मजाल है कि आप इसके वॉल्यूम को इनफाइनाइट कर दें? तब तो इसका ये मतलब हुआ कि इनफाइनाइट डाइल्यूशन या इनफाइनाइट वॉल्यूम पर जहां पर कंसंट्रेशन कितना हो जाएगा जीरो, उस पर आप किसी भी इस सॉल्यूशन का conductance निकाल नहीं सकते हैं, क्योंकि यह काम प्रैक्टिकली या एक्सपेरिमेंटली करना संभव नहीं है। अब आप एक बात बताइए, जो चीज़ प्रैक्टिकली संभव नहीं है वह कॉपी किताब पर संभव है? यदि ये लाइन हमको मिला है, जहां तक खींच सके खींच दिए, और उसके बाद क्या करेंगे, इस ग्राफ का एक्स्ट्रापोलेटिंग कर देंगे, स्केल लेंगे मिला के इसको पीछे से हम देखेंगे कि कहाँ टच कर रहा है। ये यहाँ पर टच किया, यहाँ पर टच किया तो ये कौन सा पॉइंट है? यह वह पॉइंट है जहां पर कंसंट्रेशन क्या हो गया है, जीरो। तो इसको हम बोलेंगे conductance एट जीरो कंसंट्रेशन, बोल सकते हैं कि नहीं? इसीलिए इस पॉइंट का एक स्पेशल नाम है, इसको हम लोग बोलते हैं लेमडा जीरो, और इसको हम लोग पढ़ते हैं conductance एट जीरो कंसंट्रेशन। या जानते हो इसी को एक और सिंबल से इंडिकेट किया जाता है, लेमडा इनफाइनाइट। इसको बोलते हैं conductance एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन। जब डाइल्यूशन इनफाइनाइट होगा तो कंसंट्रेशन उसका जीरो हो ही जाएगा। बात समझे? और ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, यह केवल एक्सपेरिमेंट से ही संभव है। इसका मतलब सॉरी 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 प्रैक्टिकली या एक्सपेरिमेंटली संभव नहीं है, यह सिर्फ थ्योरी से ही संभव है, यह सिर्फ ग्राफ के एक्स्ट्रापोलेटिंग से ही संभव है। थ्योरी से जहां तक हो पाया हमने ग्राफ खींचा, उसके बाद जहां से हम काम नहीं कर सके वहां से स्केल लिए, सारे पॉइंट को मिलाते हुए पीछे टच कर दिए, तो हमको पता चल गया कि उसका conductance क्या है। तो ये जो डॉटेड लाइन दिखाया गया है ना, इसी को हम लोग बोलते हैं एक्स्ट्रापोलेटिंग ऑफ ग्राफ। जहां पर एक्सपेरिमेंट करना बंद हुआ वहां से थ्योरी स्टार्ट हुआ। तो थ्योरेटिकल बात जब की तो वही हो गया extrapolating of graph. It means conductance of strong electrolytic solution at infinite dilution और zero concentration is measured by extrapolating of graph. कह सकते हैं कि नहीं? लेकिन ये आप एक्सपेरिमेंट के आधार पर या लैब में ये काम आप नहीं करा सकते हैं, क्योंकि इनफाइनाइट डाइल्यूशन हम नहीं कर सकते हैं, वॉल्यूम को इनफाइनाइट तक हम नहीं लेके जा सकते हैं, ये हमारे लिए संभव नहीं है। और यदि आप इनफाइनाइट डाइल्यूशन पर रहिएगा तो सॉल्यूशन में घुस के देखिए कितना करंट डालिए, लगेगा करंट, दिमाग हरियर हो जाएगा। इनफाइनाइट डाइल्यूशन का मतलब हो गया इतना वाटर दे दीजिए जिसका मतलब इनफाइनाइट वॉल्यूम हो गया, उस पर हम वर्क कर पाएंगे। बात जब इन्फिनिटी की हो जाती है तब तो वहाँ पर हम लोग का, हम लोगों का कोई वश ही नहीं चलता है। लेकिन फिर भी इनफाइनाइट डाइल्यूशन पर भी conductance निकाला जा सकता है और निकालना पड़ेगा आपको, आगे कैलकुलेशन करना पड़ेगा। कहाँ है आप? उतारिए ग्राफ। अच्छा एक बात बताओ, एक चीज और, conductance, conductance पीछे आ रहे हैं तो घट रहा है ना, सॉरी कंडक्टेंस कंसंट्रेशन पीछे आ रहे हैं तो घट रहा है ना, जबकि conductance पीछे आ रहे हैं तो इसका मतलब, इसका मतलब conductance और कंसंट्रेशन के बीच कैसा संबंध है, सीधा या उल्टा? एकदम उल्टा संबंध है। इसका सीधा मतलब है कि ये जो कंसंट्रेशन है यह इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, conductance जो है यह, यह इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है कंसंट्रेशन के। अब जितना बात लिखा हुआ है सब में एकदम पूरा का पूरा कंसेप्ट भरा हुआ है, इस सबको आप उतार लीजिए। और यदि घर पर उतारना चाहें वीडियो के थ्रू तो वो भी आप कर सकते हैं यदि ज़्यादा लेट हो रहा है तो, लेकिन यहाँ पर आपको एक लाइन लिखना पड़ेगा। कल हम लोग केस टू पढ़ेंगे, conductance of weak electrolytic solution, लेकिन आज इसको लिख देते हैं हम नीचे में एरो देके। कहाँ जगह है? ये सब जब उतारा हुआ हो जाए तो तुम नीचे में एरो देके लिखना यहाँ पर। हाँ एक बात और, ये लिखे कौन चाहिए, इसको क्या पढ़ेंगे, इसको क्या पढ़ेंगे? Conductance of solution at zero concentration, इतना ना बात है। और इसको क्या पढ़ेंगे? Conductance of solution at, conductance of solution at infinite dilution. आप एनसीईआरटी में देखिएगा इस तरह का सिंबल भरा पड़ा मिलेगा, और उस समय तक अभी तक आप पहचानते नहीं होंगे क्या है, अब आपको सब समझ में आएगा कि वो क्या है। यहाँ पर लिखा हुआ है conductance of strong electrolytic solution at zero concentration और infinite dilution can be measured by Extrapolating of graph. क्या आप एक्स्ट्रापोलेटिंग समझ रहे हैं? ग्राफ का एक्स्ट्रापोलेटिंग किसको कहते हैं? जहाँ तक संभव हुआ हमने किया, उसके बाद जहाँ तक प्रैक्टिकली संभव नहीं हुआ हमने स्केल से उसको मिला दिया। देखो जहाँ तक संभव हुआ हम कंप्लीट लाइन डाले हैं, और जहाँ के बाद असंभव होने लगा हमसे, हमने क्या किया, उसको एक्स्ट्रापोलेट कर दिया। कल होगा केस टू, हेडिंग कल ही पड़ेगा। ये chemistry कतई आसान नहीं है। समझ में आया कि झूठे हमें हाँ मिला दिया? और आएगा समझ में कल, जब वीक electrolytic solution का पढ़ोगे, वो सबसे ज़्यादा खतरनाक है और इससे ज़्यादा भारी। आज का क्लास बस यहीं तक।